आप यहाँ पर सीख रहे थे अंग्रेजी पढ़ना, इंग्लिश पढ़ने का जो तरीका है, हर एक इंग्लिश के वर्ड का प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण यानी कि उन स्पेलिंग्स को पढ़ना आप सीख रहे थे ताकि आप अंग्रेजी पढ़ना सीख पाएँ। तो अंग्रेजी पढ़ने के लिए यहाँ पर मैं आपको एक एक इंग्लिश के वर्ड का प्रोनाउंसिएशन या फिर कंबाइंड जो इंग्लिश के लेटर्स हैं उनका प्रोनाउंसिएशन, वॉवल्स है उनका प्रोनाउंसिएशन मैं यहाँ पर बता रही थी। तो आज भी कुछ स्पेलिंग्स होगी और उनका मैं प्रोनाउंसिएशन बताऊंगी, आप उसी तरीके से इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे कि कोई भी इंग्लिश की स्पेलिंग होगी उसके लास्ट में, एंड में AID आएगा, उसको आप प्रोनाउंस करेंगे एड या फिर एड, इस तरीके से भी कर सकते हैं। दोनों ही करेक्ट है, एड या फिर एड, इस तरीके से। तो कुछ स्पेलिंग्स है वो देखेंगे, जैसे कि LAID, इसको पढ़ेंगे लेड। क्या पढ़ेंगे? लेड या लेड, यानी दोनों तरीके से आप प्रोनाउंस कर सकते हैं। ये लास्ट में AID है, इनको लेड, इसको पढ़ेंगे लेड। लेड का मतलब है रख दिया या फिर अंडा देना, जो कि मुर्गी अंडा देती है उसको हम लेड कहते हैं या रख दिया। फिर है मेड। क्या है? मेड। एम का मैं उच्चारण हो रहा है, यहाँ पर एल को ल पढ़ा जा रहा है और AID का उच्चारण यहाँ पर मैंने आपको बताया एड या फिर एड, दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। मेड का मतलब है नौकरानी। इसको आप मैड ना पढ़े, मैड गलत हो जाएगा, उच्चारण भी गलत है और उसका मीन भी अलग है, स्पेलिंग भी अलग है मैड की। और ये है मेड। मेड का मतलब है नौकरानी। एम का उच्चारण म है, एम को आप म पढ़ रहे हैं यहाँ पर। फिर ये है पेड, पी को प पढ़ा जा रहा है, AID का एड। पेड का मतलब है चुकाया हुआ, इसको आप पढ़ेंगे पेड। फिर ये है रेड। रेड का मतलब है धावा बोलना या छापा मारना। रेड यानी पहला जो लेटर है उसका क्या उच्चारण है, उसको किस तरीके से पढ़ा जाएगा वो आपको आना चाहिए। और AID आप पढ़ ही लेंगे क्योंकि यहाँ पर मैंने इसका उच्चारण बताया एड या एड, इस तरीके से। तो इसको आप रेड पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? रेड। इसको रेड पढ़ें, इसको रेड ना पढ़ें। रेड का मतलब है धावा बोलना या छापा मारना, इसका उच्चारण रेड है, ठीक है। फिर ये है ब्रेड, इसको ब्रेड पढ़ें, ब्रेड ना पढ़ें। ब्रेड का मतलब है गुथे हुए बाल, जो गुथी हुई चोटी होती है उसको बोलते हैं ब्रेड। क्या बोलेंगे? ब्रेड। ब्रेड अलग है, तो उच्चारण पे आप ध्यान दें। BR को ब्र पढ़ेंगे, BR का उच्चारण होगा ब्र।
ब्रेड। इस तरीके से आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। एक दो बार आपको पढ़ने की प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद आप पढ़ना सीख जाएंगे इन स्पेलिंग्स को। तो यहाँ पर AID को पढ़ेंगे एड। पहले अक्षर का, पहले इंग्लिश के लेटर का आपको प्रोनाउंसिएशन आना चाहिए, बाकी आप आगे आप AID का उच्चारण खुद से कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर आपने सीख लिया है। नेक्स्ट है यहाँ पर AIL, AIL, इसको एल पढ़ेंगे या एल, तो आप एल का भी ध्यान रखते हैं तो काफ़ी होगा और इसका एल करके भी उच्चारण किया जा सकता है। पहली जो स्पेलिंग क्या है, फेल, इसको आप पढ़ेंगे फेल। फेल का मतलब है असफल होना। एफ का फ उच्चारण हो रहा है और AIL को लास्ट में आ रही है। जो भी मैं स्पेलिंग्स यहाँ पर ये तीन लेटर्स मैंने बताए हैं, कंबाइंड बताए हैं, ये लास्ट में आ रही है। कोई भी इंग्लिश की जो स्पेलिंग होगी उसके लास्ट में। फेल का मतलब है असफल होना। ये है हेल, एफ को फ बोल रहे हैं हम और एच को ह पढ़ रहे हैं आप। एफ का फ उच्चारण हो रहा है और एच का है उच्चारण हो रहा है, हेल हो गया। हेल का मतलब होता है ओला। फिर ये जे को ज, जेल बन गया, जेल। और एम को म, तो ये मेल बन गया। क्या बन गया? मेल। मेल करते हैं अपन। ये है एन को न, तो नेल बन गया, नाखून होते हैं वो नेल। एन को न, नेल। पी को प, पेल बन गया, ये पेल यानी कि बाल्टी। इस तरीके से क्यू और यू है, इसको क्व पढ़ा जाता है, यानी आधा क और व इसका उच्चारण होता है क्व, तो क्वेल बन गया। क्यू यू क्व, क्वेल। क्वेल जो है एक बर्ड का नाम है जिसको हिंदी में बटेर बोलते हैं। फिर ये है एस और एन को हम स्न पढ़ते हैं, आधा स और न, तो स्नेल बन गया ये। इस तरीके से आप प्रैक्टिस करें। एस एन स्न, स्नेल यानी कि घोंगा। एफ आर फ्र, फ्रेल। फ्रेल का मतलब है कमज़ोर या नाजुक। एफ आर को पढ़ेंगे फ्र और AIL L, frail. T R ट्र, AIL L, trail का मतलब है रास्ता, पगडंडी, रास्ता या पगडंडी। टी को ट, AIL L, tail. Tail का मतलब है पूंछ। एस को स, AIL को एल, सेल। सेल का मतलब है जल की जो यात्रा है वो। तो इस तरीके से आप इनकी भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे एल को ल, AID aid, laid. M को म और AID made. P को प, AID aid, paid. Are को र, रेड। BR को ब्र पढ़ेंगे, ब्रेड। इस तरीके से आप इन स्पेलिंग्स की एक दो बार आपको प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद जो ये स्पेलिंग्स होती है, काफ़ी जो बड़ी स्पेलिंग्स होगी उनमें भी कंबाइंड होगी, तो आप इजीली इनको प्रोनाउंस कर पाएंगे, पढ़ पाएंगे।
फिर ये है AIN, इसको एन पढ़ेंगे या फिर एन, इस तरीके से दोनों प्रोनाउंसिएशन कर सकते हैं आप। आर को र, AIN N, rain, rain का मतलब बारिश। पी को प, AIN N, pain, pain का मतलब दर्द या पीड़ा। फिर यह है लेन, एल को ल, AIN N, लेन का मतलब है पड़ा हुआ। एम को म, AIN N, main का मतलब है मुख्य या प्रधान। फिर BR को ब्र पढ़ते हैं और AIN को एन, ब्रेन, ब्रेन का मतलब है दिमाग या मस्तिष्क। फिर यह है CH को च पढ़ेंगे, AIN N, तो चेन बन गया ये। TR को ट्र पढ़ेंगे, AIN N, तो ट्रेन बन गया ये। फिर यह है SPR को स्प्र, AIN को एन, स्प्रेन मतलब मोच आना। DR को ड्र पढ़ेंगे, DR को ड्र, AIN N, drain, SPR को स्प्र। तो इस तरीके से आपको ये जैसे DR को पढ़ना आना चाहिए कि ड्र पढ़ेंगे, TR को ट्र पढ़ेंगे, CH को च पढ़ेंगे, तो आपको जो इंग्लिश के जो वर्ड्स है आप इजीली इंग्लिश की रीडिंग कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप इनकी प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट है AIT 8, इसको 8 या 8, AIT 8 या 8, दोनों तरीके से आप इसको प्रोनाउंस कर सकते हैं। स्पेलिंग से बी को ब, AIT 8, बेट, बेट का मतलब है चारा डालना या प्रलोभन, तो इसको बेट पढ़ेंगे, बैट नहीं पढ़ सकते, ठीक है। बैट और बेट डिफरेंस है। फिर ये है जी को ग, AIT 8, gate, ठीक है, लंबा उच्चारण हो रहा है AIT का, यानी ए का लंबा उच्चारण हो रहा है, गेट। तो गेट का मीन हो गया चाल या चलने का जो तरीका होता है उसको बोलते हैं गेट। फिर TR को ट्र पढ़ेंगे, AIT को 8 यानी ट्रेट, ट्रेट का मतलब है विशेषता या गुण। STR को स्ट्र पढ़ेंगे, AIT को 8, स्ट्रेट का मतलब है कंजूस। फिर ये है W को व पढ़ेंगे, AIT को 8, वेट। इस तरीके से आप इन स्पेलिंग्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने ये लास्ट में जो तीन लेटर्स आ रहे हैं इनका प्रोनाउंसिएशन यहाँ लिख दिया है, और शुरू में ये जो लेटर्स हैं इनको आप पढ़ें, ऐसे बी को ब पढ़ेंगे, जी को ग और TR को ट्र, STR को स्ट्र और W को व। इस तरीके से आप एक दो बार इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो प्रोनाउंसिएशन है वो क्लियर हो जाएगा। काफ़ी रूल्स को भी ध्यान रखना पड़ता है, तो काफ़ी हद तक आपकी प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड होता है अंग्रेज़ी को पढ़ना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नए एजुकेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much.